Hey everyone, मैं हूँ Madhu और स्वागत है आपका मेरी चैनल, Twins Mamami आज के वीडियो में मैं बात करूंगी आप से नारियल पानी पीने के बारे में during pregnancy गर्मियों का मौसम है और जैसे हम सब जानते हैं कि नारियल पानी is one of the most hydrating drink और बहुत अच्छा भी होता है during this summers taste में भी काफी अच्छा होता है, health benefits भी काफी है लेकिन pregnancy में इससे जुड़े हुए बहुत सारे मित है कुछ लोग मानते हैं कि यह अच्छा नहीं होता, इससे acidity हो सकती है इससे labor pain induced हो सकता है, इससे abortion हो सकता है यह सब गलत है दूसरे लोग यह बाते हैं कि pregnancy के दौरा नारियल पानी का सेवन आपके बेबी को fair बना सकता है उसके hair का जो strength है वो better होता है ऐसा कुछ नहीं होता, यह सब गलत है बच्चा क्या खाने से गोरा होता है, किस तरीके से गोरा होता है इसके पीछे का जो science है वो मैंने already अपने एक वीडियो में discuss किया हुआ है आप चाहें तो उसे देख सकती है लेकिन नारियल पानी पीने से बच्चा गोरा पैदान नहीं होता ऐसा कोई scientific evidence नहीं है नारियल पानी एक बहुत ही healthy or refreshing or tasty drink है और नारियल पानी प्रिगनेंसी में आपको पीना चाहिए इसके बहुत सारे health benefits भी है नारियल पानी में 95% पानी ही होता है और बाकी 5% electrolytes तो खुद को hydrate रखने के लिए गर्भावस्ता के दौरान ये एक बहुत अच्छा option है इसमें potassium, sodium और magnesium जैसे valuable electrolytes मौझूद होते हैं प्रिगनेंसी के third trimester में जो gastroesophageal reflex होता है बहुत सारे personal interviews में महिनाओं ने ये माना है कि coconut water उस reflex को soothe करता है हाला कि scientific evidence बहुत ज़्यादा इस बारे में नहीं है coconut water में proper fetal development के लिए required जो nutrients होते हैं उसमें से भी काफी कुछ मौझूद होता है तो ये भी एक कारण आप मान सकते हैं coconut water के हग में 2005 में published एक research study में ये पाया गया है कि दो हफ़ते तक लगातार अगर नारियल पानी कोई पीता है उसके blood pressure में काफी कम ही आती है और हम सबको पता है कि pregnancy के दोरान high BP होने के chances काफी जादा होते हैं और काफी common होते हैं तो अगर इस दोरान एक महीला नारियल पानी पीती हैं ये उनके blood pressure को regulate करने में भी कुछ हट तक helpful हो सकता है coconut water immunity boost भी करता है और pregnancy के दोरान एक महीला का immune system काफी compromise रहता है तो ये another reason आप मान सकते हैं to have coconut water in pregnancy इसके अलावा coconut water body को detoxify भी करता है और constipation से राहत भी देता है इन सारे advantages के बावजुद आपको इस गलब फहमी में बिल्कुल नहीं रहना चाहिए कि coconut water best drink है आपकी body को hydrate रखने के लिए जब भी हम hydration की बात करें पहली बात आपको जो ध्यान में रखनी चाहिए वो ये है कि आपको 8-10 glass पानी पीना चाहिए अगर समर्स हो तो शायन उससे भी थोड़ा जादा खुद को pregnancy की दोरान hydrate रखनी के लिए इसके अलावा नारियर पानी खरीदे वद देखेगी आप जहां से ये खरीद रही है वो एक proper clean and hygienic place हो जो बंदा नारियर पानी आपको काट कर दे रहा है वो अपने हाथों को अच्छे से धो कर उसे दे रहा हो प्लस हमेशा कोशिश कीजिए कि जो green color का tender coconut होता है उसी का पानी आप पीए वो सबसे बेस्ट माना जाता है fresh coconut water ही हमेशा ले canned या tinned भी आजकल कुछ coconut water आते हैं लेकिन उसमें कुछ sugars added होते हैं तो वो आपको नहीं लेनी चाहिए इसके अरावा दिन भर में दो कप से जादा coconut water आपको नहीं लेने चाहिए प्रेग्नेंसी में हर चीज मॉडरेशन में लेनी जरूरी है मैंने आपको अपने watermelon related video में भी ये बात कही थी कि अच्छा हो सकता है एक fruit या एक substance लेकिन प्रेग्नेंसी के दौरान जरूरी है कि आप उसे एक limited quantity में ही ले ऐसे ही प्रेग्नेंसी, parenting, twin moments और fitness related to mom's day से वीडियो के लिए मेरी चैनल को काईंगी subscribe कर ले और notification bell को hit करना ना भूले इससे आपको मेरे नए वीडियो की जानकारी जड़ ही मिल जाएगी Thank you so much for watching my video, see you soon, till then, take care